इस वीडियो में हम आपको Nikon Z50 कैमरे के सभी बॉडी पार्ट्स और उनके फंक्शंस के बारे में बताएंगे। ये कैमरे का टॉप व्यू है। अब हम आपको एक एक पार्ट के बारे में विस्तार से बताते हैं। कैमरे के स्ट्रैप को लगाने के लिए जो छोटे रिंग होते हैं उन्हें आईलेट कहा जाता है। Nikon Z50 कैमरे पर दो आईलेट होते हैं, एक कैमरे के बाएं और दूसरा दाएं। इन आईलेट्स के माध्यम से आप कैमरे के साथ आने वाले स्ट्रैप को जोड़ सकते हैं। Nikon Z50 के टॉप व्यू में कैमरे के ऊपर की ओर आपको स्टीरियो माइक्रोफोन मिलेगा। यह माइक्रोफोन कैमरे में इनबिल्ट होता है और स्टीरियो साउंड रिकॉर्ड करने के लिए उपयोग किया जाता है। स्टीरियो माइक्रोफोन दो छोटे-छोटे छेदों के रूप में दिखाई देता है जो कैमरे के ऊपर स्थित होते हैं। यह माइक्रोफोन आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग के दौरान स्पष्ट और प्राकृतिक साउंड कैप्चर करने में मदद करता है, जिससे आपके वीडियो की ऑडियो क्वालिटी बेहतर होती है। Nikon Z50 में एक स्पीकर होता है जो कैमरे के टॉप साइड में स्थित होता है। स्पीकर का उपयोग कैमरे में रिकॉर्ड की गई वीडियो या ऑडियो को प्लेबैक करने के लिए किया जाता है, जिससे आप सीधे कैमरे पर ही सुनी गई रिकॉर्डिंग की साउंड क्वालिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं। हालांकि इसकी आवाज़ उतनी तेज़ नहीं होती जितनी बड़े स्पीकर्स की होती है, लेकिन यह सामान्य प्लेबैक के लिए पर्याप्त होती है। Number four, movie record button, जो विशेष रूप से वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू करने और बंद करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। जब आप इस बटन को दबाते हैं तो camera वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू कर देता है और इसे फिर से दबाने पर रिकॉर्डिंग बंद हो जाती है। यह बटन कैमरे को क्विकली वीडियो मोड में स्विच करने के लिए बहुत उपयोगी होता है, जिससे आप बिना किसी अतिरिक्त सेटिंग्स के तुरंत वीडियो शूट कर सकते हैं। Number five, power switch. Number six, shutter button. Number seven, exposure compensation button, जो आपको इमेज की ब्राइटनेस को मैन्युअल रूप से एडजस्ट करने की सुविधा देता है। यह बटन आमतौर एक प्लस और माइनस के चिन्ह से पहचाना जा सकता है। जब आप इस बटन को दबाकर कैमरे के कंट्रोल डायल को घुमाते हैं तो आप एक्सपोजर को बढ़ा या घटा सकते हैं, जिससे आपकी इमेज अधिक ब्राइट या डार्क हो सकती है। यह बटन विशेष रूप से तब उपयोगी होता है जब आप ऐसे सीन में शूट कर रहे होते हैं जहां लाइटिंग की स्थिति चैलेंजिंग होती है और आप शॉट को अधिक एक्यूरेट रूप से एक्सपोज करना चाहते हैं। Number eight, ISO button. यह बटन आपको आईएसओ सेटिंग्स को जल्दी से बदलने की सुविधा देता है। इस बटन को दबाकर आप कंट्रोल डायल का उपयोग करके आईएसओ वैल्यू को मैन्युअली सेट कर सकते हैं।
Number nine, main command dial. Dial का उपयोग कई कार्यों के लिए किया जा सकता है, जैसे मैनुअल मोड या शटर प्रायोरिटी मोड में इस डायल को घुमाकर आप शटर स्पीड को बढ़ा या घटा सकते हैं। अपर्चर प्रायोरिटी मोड में डायल का उपयोग करके अपर्चर को एडजस्ट किया जा सकता है। आईएसओ बटन के साथ मेन कमांड डायल को घुमाकर आप आईएसओ वैल्यू को बदल सकते हैं। एक्सपोजर कंपेंसेशन बटन के साथ डायल का उपयोग करके एक्सपोजर को बढ़ाया या घटाया जा सकता है। यह डायल शूटिंग के दौरान कैमरे के कई महत्वपूर्ण पैरामीटर्स को जल्दी और आसानी से बदलने में मदद करता है। Number ten, movie still selector button आपको कैमरा मोड को जल्दी से बदलने की सुविधा देता है। इस बटन का उपयोग करके आप आसानी से कैमरे को स्टिल फोटोग्राफी मोड और मूवी मोड के बीच स्विच कर सकते हैं। Number eleven, mode dial. यह विभिन्न शूटिंग मोड्स को सेलेक्ट करने के लिए प्रयोग किया जाता है। यह डायल आपको कैमरे की सेटिंग्स को आसानी से बदलने की सुविधा देता है ताकि आप अपनी शूटिंग की ज़रूरत के अनुसार सही मोड चुन सकें। Number twelve, hot shoe for flash connection. Number thirteen, focal plane mark. Focal plane mark उस स्थान को दर्शाता है जहां कैमरे के अंदर सेंसर स्थित होता है। यह वह बिंदु है जहां प्रकाश लेंस के माध्यम से गुजरने के बाद सेंसर पर केंद्रित होता है और इमेज बनाई जाती है। आइए अब आपको कैमरा बॉडी के फ्रंटल पार्ट्स के बारे में बताते हैं। Number one, AF assist illuminator एक छोटी लाइट होती है जो कैमरे के फ्रंट पैनल पर स्थित होती है। इसका मुख्य उद्देश्य कम रोशनी की स्थितियों में ऑटोफोकस को सपोर्ट करना है। जब आप कम रोशनी में शूटिंग कर रहे होते हैं और कैमरे को फोकस करने में कठिनाई होती है तो एएफ असिस्ट इल्यूमिनेटर एक हल्की बीम जारी करता है, जिससे कैमरे को विषय पर फोकस करने में मदद मिलती है। यह बीम अस्थायी रूप से उस क्षेत्र को उजागर करता है जहां आप फोकस करना चाहते हैं, जिससे ऑटोफोकस सिस्टम को विषय को पहचानने और उस पर तेजी से फोकस करने में आसानी होती है। Number two, built in flash. Number three, flash pop up control. Low light में फोटो लेते समय इस बटन को दबाने से फ्लैश बाहर आ जाती है। Number four, cover for microphone connector. Number five, cover for USB and HDMI connectors. Number six, lens mounting mark. Number seven, image sensor. Back view of the camera body. Number one, monitor button. इस बटन का उपयोग करके आप इलेक्ट्रॉनिक व्यूफाइंडर और कैमरे की एलसीडी स्क्रीन के बीच स्विच कर सकते हैं ताकि आप अपनी शूटिंग के लिए वांछित व्यूइंग मोड चुन सकें। आप इस बटन का उपयोग स्क्रीन को चालू या बंद करने के लिए भी कर सकते हैं, जिससे बैटरी बचाने में मदद मिलती है, खासकर जब आप व्यूफाइंडर का उपयोग कर रहे हों।
Number two, view finder eyepiece. Number three, view finder. Number four, view finder eye sensor एक छोटा सेंसर होता है जो कैमरे के इलेक्ट्रॉनिक व्यूफाइंडर EVF के पास स्थित होता है। इस सेंसर का मुख्य कार्य यह है कि जब आप अपना चेहरा या आंख व्यूफाइंडर के करीब लाते हैं तो यह सेंसर स्वचालित रूप से एलसीडी स्क्रीन को बंद कर देता है और EVF को सक्रिय कर देता है। इसके विपरीत जब आप अपना चेहरा व्यूफाइंडर से दूर करते हैं तो एलसीडी स्क्रीन फिर से चालू हो जाती है। Number five, diopter adjustment control EVF में दृश्य को आपकी आंखों के अनुसार एडजस्ट करने की सुविधा देता है। यदि आपकी आंखों में कोई साइट प्रॉब्लम है तो आप इस कंट्रोल का उपयोग करके व्यूफाइंडर में दिखाई देने वाले दृश्य को स्पष्ट कर सकते हैं बिना चश्मे या कॉन्टैक्ट लेंस के। Number six, auto exposure lock. Auto focus lock एक डुअल फंक्शन बटन है जो कैमरे के पीछे की ओर स्थित होता है। यह बटन आपको ऑटो एक्सपोजर और ऑटो फोकस को लॉक करने की सुविधा देता है, जिससे आप अपनी कंपोजिशन और शॉट्स को अधिक एक्यूरेट बना सकते हैं। जब ए ई लॉक बटन को दबाते हैं तो कैमरा उस समय के exposure settings, shutter speed, aperture, ISO को लॉक कर देता है। इसका मतलब है कि आप शॉट के अन्य हिस्सों की लाइटिंग को बदलते हुए भी एक्सपोजर को स्थिर रख सकते हैं। ऑटो फोकस लॉक, इस बटन को दबाने पर कैमरा उस समय के ऑटो फोकस सेटिंग्स को लॉक कर देता है। इसका मतलब है कि आप अपनी कंपोजिशन को बदल सकते हैं, लेकिन फोकस वही रहेगा जो आपने पहले चुना था। Number seven, OK button. Number eight, multi selector menu में विभिन्न विकल्पों और सेटिंग्स के बीच नेविगेट करने के लिए मल्टी सेलेक्टर का उपयोग किया जाता है। आप इसे ऊपर, नीचे, बाएं या दाएं दबाकर विभिन्न सेटिंग्स को ब्राउज कर सकते हैं। Number nine, memory card access lamp. एक छोटा सा इंडिकेटर लाइट होता है जो कैमरे के पीछे या साइड में मेमोरी कार्ड स्लॉट के पास स्थित होता है। इस लैंप का मुख्य कार्य यह बताना होता है कि कैमरा मेमोरी कार्ड तक एक्सेस कर रहा है या उस पर डेटा रीड या राइट कर रहा है। Number ten, menu button. Number eleven, delete button. Number twelve, playback button. Number thirteen, information button, जिसे आमतौर पर आई बटन के रूप में जाना जाता है, एक उपयोगी बटन है जो आपको कैमरे की सेटिंग्स और जानकारी तक फास्ट एक्सेस प्रदान करता है। Number fourteen, display button. Number fifteen, plus minus W button. एक जूम आउट बटन है जो विभिन्न कार्यों के लिए उपयोग किया जाता है, खासकर प्लेबैक मोड और लाइव व्यू में। यह बटन प्लस टी और माइनस डब्ल्यू के साथ एक जोड़ी के रूप में आता है, जहां टी का मतलब टेलीफोटो जूम इन और डब्ल्यू का मतलब वाइड जूम आउट होता है।
Number 16, zoom in button. Number 17, LCD monitor. Front view. Number 1, sub command dial विभिन्न शूटिंग मोड्स जैसे कि manual M aperture priority A और शटर प्रायोरिटी एस में सब कमांड डायल का उपयोग अपर्चर, शटर स्पीड और आईएसओ जैसी सेटिंग्स को एडजस्ट करने के लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए मैनुअल मोड में मुख्य कमांड डायल से शटर स्पीड सेट की जाती है, जबकि सब कमांड डायल से अपर्चर एफ स्टॉप को एडजस्ट किया जा सकता है। Number 2, function 1 button को किसी विशेष फंक्शन या सेटिंग के लिए असाइन कर सकते हैं जिसे आप अक्सर उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए आप इसे ISO setting, white balance, focus mode या मीटरिंग मोड जैसे कार्यों के लिए असाइन कर सकते हैं। एक बार जब आपने function 1 बटन को किसी फंक्शन के लिए असाइन कर दिया तो आप इसे दबाकर तुरंत उस सेटिंग या फंक्शन तक पहुंच सकते हैं। इससे आपको शूटिंग के दौरान मेनू में जाने की आवश्यकता नहीं होती, जिससे समय की बचत होती है और आप महत्वपूर्ण क्षणों को कैप्चर कर सकते हैं। नंबर 3, function 2 बटन भी function 1 बटन जैसा ही बटन होता है जिसको किसी खास सेटिंग को कस्टमाइज करने के लिए यूज करते हैं। Number 4, battery chamber cover latch. Number 5, battery chamber cover. Number 6, lens mount. Number 7, lens release button. Number 8, CPU contacts छोटे गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर्स होते हैं जो कैमरे के लेंस माउंट पर स्थित होते हैं। ये कॉन्टैक्ट पॉइंट्स लेंस और कैमरा बॉडी के बीच इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के लिए होते हैं। Number 9, tripod socket. Number 10, battery latch. एक येलो छोटा लेकिन महत्वपूर्ण भाग होता है जो कैमरे के बैटरी कंपार्टमेंट में स्थित होता है। इसका मुख्य कार्य बैटरी को सुरक्षित रूप से अपनी जगह पर रखने और इसे सही तरीके से कैमरे के अंदर लॉक करने का होता है। Number 11, memory card slot. इसकी लोकेशन थोड़ी ट्रिकी हो सकती है क्योंकि इसे जगह बचाने के लिए बैटरी कंपार्टमेंट के अंदर ही डिजाइन किया गया है। हमने आपको Nikon Z50 के सभी महत्वपूर्ण हिस्सों के बारे में विस्तार से बता दिया है। आशा करते हैं कि इस जानकारी से आपको अपने कैमरे को बेहतर तरीके से समझने में आसानी होगी। अगले वीडियो में हम Nikon Z50 के सभी फीचर्स के बारे में विस्तार से बताएंगे ताकि आप अपने कैमरे का अधिकतम लाभ उठा सकें। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। जल्दी ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। नमस्ते, जय हिंद।